अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। मैं आज बना रही हूँ fruit custard और विद jelly. इसमें फ्रूट भी यूज़ किया है और jelly यूज़ की है, क्रीम यूज़ हुई है। ये सिंपल वे में आप अपने बच्चों के लिए, अपने घर में या गेस्ट के लिए बना सकते हैं। सबसे इजी रेसिपी है ये कस्टर्ड की, सिंपल तरीके से घर में बनाएं और आप बिगनर्स को आ जाएगा इस तरह बनाना और आप लोग इस तरह से बना सकते हैं। इसके लिए मैंने एक मग लिया है पानी का, उसमें मैंने jelly का एक स्ट्रॉबेरी jelly का एक पूरा पैकेट डाल दिया। जब पानी पकने लग गया, देखें अब उस इसको एक दो उबाल आएंगे, फिर उसके बाद इसकी आग बंद कर दूंगी अच्छे तरीके से। इसको हिला लेना है, ये देखें। अब इसको ठंडा करने के लिए थोड़ा सा हो जाए रूम टेम्परेचर पे रख देंगी। अब दो मग दूध के लिए हैं, यानी कि एक लीटर दूध ले लिया है उसमें मैंने, वो मैंने एक कढ़ाई में डाल के पकने के लिए रख दिया है। इसमें थोड़ी सी इलायची पाउडर हाफ टी स्पून डाल दी है। अब ये jelly ठंडी हो गई है, इसको मैंने बर्तन में डाल के इसको डीप फ्रीज़र में रख दूंगी ताकि ये जम जाए। उधर दूध उबलने के लिए रखा हुआ है। आठ आठ टेबल स्पून लेंगे हम कस्टर्ड पाउडर, वनीला कस्टर्ड है फ्लेवर में। एक प्याली हमने ली है सेब, दो सेब हैं और छः केले हैं, उनको काट के रख लिया है स्लाइसिस में, ये भी इसमें यूज़ होंगे। और एक क्रीम का पैकेट जाएगा। ये जो आठ चम्मच हमने कस्टर्ड पाउडर लिया है, इसको मैं एक बर्तन में डाल के इसको दूध में या पानी में आप मिक्स कर लें अच्छे तरीके से कि इसमें कोई भी गिल्टियाँ वगैरह ना रहें। इस तरीके से मैंने इसको दूध में ही मिक्स किया है, इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये सेब है और ये केले हैं। ये चीनी है, 200 ग्राम चीनी ली है मैंने और एक क्रीम का पैकेट है पूरा। ये अब मैंने दू, दूध के अंदर ही चीनी ऐड कर दी है ताकि वो इसमें मिक्स हो जाएगी। उबाली के दौरान ही जब जब तक दूध पकेगा तो चीनी भी बीच में मिक्स हो जाएगी। अब ये इसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता हाथ से हिलाते हुए कस्टर्ड पाउडर शामिल करेंगे। आग मैं लो कर ली है मैंने, मीडियम टू लो फ्लेम पे मैंने इसको इसमें शामिल कर दिया है और इस तरह तरीके से चम्मच को हिलाती जाऊंगी। ये दस मिनट तक इसको पकाना है। पहले ये थोड़ा सा गाढ़ा होगा, फिर इसकी नॉर्मल शक्ल हो जाएगी। थोड़ा सा पका लेना है ताकि अंदर तक ये पक जाए अच्छे तरीके से।
कड़ जाए और ताकि कच्चापन ना रहे कस्टर्ड में। चीनी इसकी चेक कर लें, मेरी ये पूरी रही है इस, इसके हिसाब से। एक लीटर में 200 ग्राम ही चीनी जाती है, यानी कि एक प्याली बड़ी वाली जो होती है वो डाल दें इसमें एक बाउल चीनी का। एक लीटर दूध और आठ टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर के। अब ये मैंने ठंडा करके कस्टर्ड थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे इसमें मैंने केले और सेब ऐड कर दिए। अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दिए। थोड़ा सा और इसको ठंडा करेंगे। अब ये ठंडा हो गया, मैं इसको बर्तन में निकाल रही हूँ। अब इसके ऊपर jelly को गार्निश कर देंगे इस तरीके से। बड़ी सिंपल सी, इजी सी और बिगनर्स के लिए, न्यू कमर्स के लिए बड़ी अच्छी रेसिपी है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रमज़ान में भी आप लोग इसको बना के एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि ये बड़ी मज़े की बनेगी और बड़ी healthy भी है, इसमें फ्रूट्स वगैरह भी हैं। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह।